हेलो फ्रेंड फैपी जंबास्ट में आप सब कैसे हो और योप साव अच्छे ही होंगे तो मैंने आप आज बिनाए हैं मत्रा के प्यारी जो हमाई लड़ बॉपाल को बहुती पसंद है और उनका फेडरेट है तो मैंने आपकर मुद्व सुदन का मिल्क आउडर लिया है यह 500 का पैक है लेकिन मुझे इसका आप लेना यानि 200 ग्राम तो मैं आपर डालोंगी दो चमच देशी भी और मैंने कड़ाई में दो चमच देशी यह डाल गया है और आप जो भी ब्रांड का मिल्क पाउडर मिले आपको ले सकते हैं तो मैंने वादेश बन का लिया है अब हम इ अच्छे नहीं बनेगी तो फ्रेंड्स यहां पर हमें जो है इसको टकता चलाते रहना है तो मैंने यहां पर इसको दिम्याज पर चलाते वे बून लिया है और हमें इसको गोल्डन ब्राउन होने तक पूलना है प्रेंड्स अगर आपको लगे यह हमारे ठोड़ा है ताकि यह सॉफ्ट हो जाए तो हम अब इसमें डाल रेते हैं थोड़ी सी मिलाई और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो हमारा जो मिल्क पाउडर का था अखलार एक तो चेंज हो चुका है और अब इसमें थोड़ा-थोड़ा सा कहीं लंस भी है तो मैं इसको थोड़ लाल देती हो और अपनी ठोड़ा सा सोफ्ट हो जाएगा अब हमें इस एक्षे से मिक्स कर लेना है और फ्लेम को बंद कर देना है अगर पिल पाउडर में लंस रह जाए तो मैं मिक्सी में राइंट कर लेना है अब मैं डाल रही हूं लाइची पाउडर प्यड़े में और हमें इसे थोड़ा सा गुलगुना ही रखना है तो ठंडा नहीं करना है और इसमें जो भी लंस है उसे हमें चम्चे की साहिता से हाथ से अच्छे से वलमल खर निकाल देने है लंस बिल्कुनी रहने चाहिए तो अब ये काकि सोफ्ट हो चुका है अब हम इसमें डाल ले प्रेंड्स अगर आपको रैसीपी पसंद आई हो तो प्लीज प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें हमारे लड्डू बोपाल जी को पतुरगा पेड़ा बहुत पसंद है और ये एकदम बिल्कुल मत्रा स्टाइल में ना ही इसमें कोई चास निया ना ही इसमें को जेंगे और आहीं घुटेकर सब्सक्राइब चास करें तो फील गया करें तो इसमें अब यह आपको मतोड़ा पशलाए और यह खाने में भी पूदी टेस्टी लगता है एक्दम इल्कुल इसका अलग टेस्ट होता है क्योंकि में पाउडर बिल्कुल इक्दम स्वादिस्ट वहता है तो यह पेला भी प्राइब तो आप भी जरूर करें और वैने आइसे बनाया चिप चिप आला पिरा पिरेच्छा लेगा